हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज का ये सुंदर दिन, सुंदर पल आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ लेकर आए। आज मैं सिंघाड़े से बनने वाली रेसिपी बताऊंगी, क्या बनाऊंगी, आगे आप वीडियो में बने रहें। तो सिंघाड़ा हमने लिया है। सिंघाड़े में बहुत सारी गंदगी होती है, इसको दो तीन बार खूब अच्छे से पानी में खूब हिला हिला के मल मल के धुल लीजिए। मसल मल मल के धुलने में कांटा होता है, इसका ध्यान देना पड़ता है। देखिए पानी कितना गंदा है। अभी हम इस पानी को फेंक के वापस फिर पानी लेके फिर इस सिंघाड़े को उसमें डाल के अच्छे से उसकी धुलाई करेंगे। आप देखेंगे ये पानी भी बहुत गंदा हो चुका होगा। कहने का मतलब कि हम सिंघाड़े को खूब अच्छी तरह से साफ़ कर लें, फिर इसका उपयोग करें। सिंघाड़े को हमने अच्छी तरह से धुल लिया। इसमें कांटा होता है, देखिए कांटे को संभाल कर और चक्कू की सहायता से इसको निकाल लेंगे और दो भाग में इसको कर देंगे कुछ इस तरह। आगे भी हम इसी तरह इस प्रोसेस को पूरा करेंगे। इस क्रम में हमने सारे सिंघाड़े को काट कर इस तरह रख लिया और धुल के धूप में इसको सुखा देंगे। इस समय बहुत सारे प्रदूषण धूल डस्ट होते हैं, इसलिए हम कपड़े पे डाल के और उसको ढक के रखेंगे, क्योंकि बहुत सारे जानवर वगैरह होते हैं जो सामान को जूठा कर देते हैं और हमें जाने अनजाने में पता नहीं लगता। हमारे यहाँ गिलहरी है, वो तो बहुत परेशान करती है, इसलिए मैं बता रही हूँ। देखिए मैं कैसे ढक के सारे सामान को सुखाती हूँ धूप में। मसाले में नमक, जीरा पाउडर, काला नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, कूटे लाल मिर्च, सौंफ। सौंफ का फ्लेवर तो अचार को दुगना स्वाद देता है। अमचूर, राई, सरसों का तेल, लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए।
अब हमारा सिंघाड़ा सूख चुका है। इसको हम एक बड़े बाउल में उठाएँगे। बनाना शुरू करेंगे खाने के स्वाद को दुगना कर देने वाला अचार सिंघाड़े का। तो चलिए आगे प्रोसेस में देखते रहिए आप। सिंघाड़े के बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहले हम डालेंगे राई। राई सिंघाड़े के अचार में, कोई भी अचार में राई बहुत ज़रूरी होता है। राई की जगह आप पीली सरसों या काली सरसों भी डाल सकते हैं। सरसों यदि डालें तो हल्का सा उसको दरदरा कर दें। सारे मसाले को साफ़ करके हमने घर पर ही अपने हाथों से तैयार किया है। नमक थोड़ा ज़्यादा डालेंगे और अमचूर थोड़ा सा डालेंगे, अगर बढ़िया वाला अमचूर होगा तो। यहीं पे हम कलर के लिए थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे, इससे अचार का कलर बहुत अच्छा आएगा। इस तरह हम मिक्स करेंगे। देखिए अच्छी तरह से मिक्स नहीं हुआ है। अब हमें अपने इन हाथों का सहारा लेके खूब बढ़िया से मिलाना होगा। तेल डालेंगे और मिक्स करेंगे। देखिए अचार पूरी तरह मिक्स हो गया और हमने एक शीशे के जार में भर दिया। शीशे के जार या चीनी मिट्टी या मिट्टी के बर्तन में रखना अचार अच्छा होता है। फ्लेवर का अचार तैयार हुआ है। आप इसको पूरी, पराठा, दाल चावल किसी भी चीज़ के साथ ले सकते हैं। और आपको यदि पसंद आया तो आप इस विधि के अनुसार एक बार ज़रूर बनाइए। और आपको आने वाले वीडियो में मैं इसके छिलके का क्या बनाऊंगी, आप इसके लिए वीडियो को ज़रूर देखिएगा। थैंक यू दोस्तों।